दवाइयों की अधूरी जानकारी स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकती है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखें और दवाई के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करें।
Aptivate syrup एक आयुर्वेदिक सिरप है जो कई प्रकार की जड़ी बूटियों से मिलकर बनी हुई है, जैसे गिलोय, जीरा, सौंफ, नागर मुस्तक, पीपली, वेदांग, कुटकी। ये सिरप पाइनएप्पल फ्लेवर में आती है और दो वेरिएंट्स में आती है। एक सौ पचहत्तर एम एल की बोतल लगभग एक सौ पैंतालीस रुपये की आती है और चार सौ पचास एम एल की बोतल लगभग तीन सौ रुपये की आती है। ये लुपिन लिमिटेड कंपनी द्वारा बनाई जाती है। कई बच्चे ऐसे होते हैं जो खाना नहीं खाते हैं या फिर खाना बहुत कम खाते हैं या फिर उनकी खाना खाने की इच्छा नहीं होती है, जिससे उनका वज़न नहीं बढ़ता है और ना ही उनकी प्रॉपर ग्रोथ होती है। बच्चों के पेट में वर्म्स यानी कीड़े भी बहुत जल्दी पड़ते हैं, जिनकी वजह से भी बच्चे को भूख नहीं लगती है और कमज़ोरी रहती है। बच्चों में ही नहीं, बड़ों में भी ऐसा होता है। Aptivate syrup का इस्तेमाल ज़्यादातर कम वज़न वाले बच्चों में भूख बढ़ाने के लिए किया जाता है, बट बड़े लोग भी इसको ले सकते हैं। बच्चों में और बड़ों में भूख बढ़ाने का ये एक बहुत ही अच्छा और नेचुरल तरीका है। इस सिरप को लेने से आपको क्या-क्या फ़ायदे होते हैं? अगर आपको या फिर आपके बच्चे को भूख नहीं लगती है, खाना खाने का मन नहीं करता है, तो ये सिरप आपकी भूख को स्टिमुलेट करती है, यानी भूख को बढ़ाती है। भूख बढ़ेगी तो ऑटोमेटिकली आप सही क्वांटिटी और सही टाइम पर खाना खाएंगे, जिससे वज़न भी बढ़ेगा और बच्चे की हेल्दी तरीके से ग्रोथ भी होगी, इम्यूनिटी लेवल इम्प्रूव होगा और एनर्जी लेवल भी बूस्ट होगा। इसके अलावा ये सिरप पेट की गैस को ख़त्म करती है, डाइजेशन को इम्प्रूव करती है और अगर पेट में कीड़े हो गए हैं तो उनको भी ख़त्म करती है, जिससे ओवरऑल हेल्थ बहुत अच्छी हो जाती है। अब बात करते हैं इस सिरप को कैसे लेना है और कितना लेना है। अगर बच्चे की एज दो से पाँच साल है तो पाँच एम एल सुबह और पाँच एम एल शाम को खाना खाने से आधा घंटा पहले देनी है और पाँच साल से ऊपर की एज के बच्चों को दस एम एल सुबह और दस एम एल शाम को खाना खाने से आधे घंटे पहले लेनी है। एडल्ट में भी यही डोज लेनी होती है, यानी दस एम एल सुबह और दस एम एल शाम को आप खाना खाने से आधे घंटे पहले ले सकते हैं। अगर आपको एक टाइम लेना है तो पंद्रह एम एल सुबह या फिर शाम को खाना खाने से आधा घंटे पहले ले सकते हैं। इस सिरप के कोई भी सीरियस साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं, क्योंकि ये एक आयुर्वेदिक सिरप है। फिर भी अगर आप इसे सही मात्रा और सही तरीके से नहीं लेते हैं तो पेट में जलन हो सकती है, पेट में गैस हो सकती है या फिर मुंह में छाले हो सकते हैं। इस सिरप को लेने के बाद ना तो नींद आती है ना इसकी कोई आदत लगती है, इसलिए ईजीली इसका यूज़ किया जा सकता है। Aptivate syrup डायबिटीज़ वाले पेशेंट्स के लिए सूटेबल नहीं है, क्योंकि इसमें शुगर आती है।
वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।